आज के वीडियो में कृत्रिम चयन अथवा artificial selection को चित्र और उदाहरण सहित समझाएंगे। तो चलिए सबसे पहले इसकी परिभाषा को समझा देते हैं। देखिए, एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें मनुष्य अपने लाभ के लिए जीवों में वांछित लक्षणों का चयन करता है ताकि बेहतर लक्षणों वाले नए जीव पैदा किए जा सकें। मतलब ये हुआ कि मनुष्य अपने लाभ के लिए जंतुओं और पौधों की अच्छी अच्छी किस्मों का चयन करता है, अच्छी अच्छी किस्मों को चुनता है, जिसे पालतू जंतुओं और लाभकारी पौधों की उन्नत किस्मों का विकास हुआ है। इस परिभाषा को हम ऐसे भी कह सकते हैं कि मनुष्य द्वारा अन्य जंतुओं और पादपों का प्रजनन इस प्रकार करना कि पैदा होने वाले जंतु या पादप में किसी विशेष गुण की प्राप्ति हो सके। कहने का मतलब यह है कि मनुष्य जो अन्य जंतु होते हैं और जो पादप होते हैं उनमें इस प्रकार का प्रजनन करवाता है कि जो जंतु पैदा हों वो विशेष गुण वाले हों, अच्छे गुण वाले हों, लाभकारी गुण वाले हों। मतलब अच्छे अच्छे जीवों को सभी लोग चुनते हैं, इसलिए धीरे धीरे करके अच्छी किस्मों का विकास हुआ। जब खराब जंतु व पौधे कोई लेगा नहीं, उनको कोई चुनेगा नहीं, सिलेक्ट नहीं करेगा, चयन नहीं करेगा, सभी लोग अच्छे ही लेंगे, तो खराब गुण वाले जीव धीरे धीरे समाप्त हो जाएंगे और अच्छे गुणों वाले जीव ही बचेंगे। ये कृत्रिम चयन में। चलिए कृत्रिम चयन को एक उदाहरण के द्वारा आपको समझाते हैं। देखिए, जैसे डेयरी वैज्ञानिक अधिक दुग्ध उत्पादक क्षमता वाली गायों का चयन करते हैं। जो डेयरी वैज्ञानिक होते हैं वो अधिक दूध देने वाली गायों को चुनते हैं, सेलेक्ट करते हैं, उनका चयन करते हैं। इस प्रकार अगली पीढ़ी केवल उन्हीं पशुओं के बछड़ों की होती है जिनकी जनक गायें अधिक दूध देती हैं, यानी उनके जो बच्चे होंगे वो वैसे ही बच्चे होंगे जो अधिक दूध देती थी। जब यह प्रक्रिया कई पीढ़ियों तक दोहराई जाती है, यानी इस प्रक्रिया को कई पीढ़ियों तक दोहराते रहते हैं, दोहराते रहते हैं, तो अंत में अधिक दूध देने वाली गायों की समिष्टि विकसित हो जाती है। यानी धीरे धीरे करके अंत में क्या होता है कि अधिक दूध देने वाली गाय विकसित हो जाती हैं। तो कृत्रिम चयन के द्वारा भी कालांतर में पीढ़ियों में इतने परिवर्तन आ जाते हैं कि वे मूल जनकों की तुलना में बिल्कुल नई किस्म बनाते हैं। यानी कि धीरे धीरे करके इतना चेंजेस आ जाएंगे कि जो मूल जंतु थे उससे बिल्कुल अलग हो जाएंगे, इसलिए उनको नई जाति कहा जाएगा, नई किस्म कहा जाएगा। जैसे रॉक पिजन कबूतरों की विभिन्न किस्मों के वंशज हैं। जो रॉक पिजन हैं ये कबूतरों के विभिन्न किस्मों के वंशज हैं। इसी प्रकार पत्ता गोभी है, फूल गोभी है इत्यादि एक ही वंशज कोलवर्ट से कृत्रिम चयन द्वारा प्राप्त हुए हैं। जो पत्ता गोभी है, फूल गोभी है, ये सब एक ही वंशज के हैं जो कोलवर्ट से कृत्रिम चयन द्वारा प्राप्त हुए हैं।